सुपरभात प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा है आप सब बहुत अच्छे होंगे तो बच्चों, आज मैं आपको एक बात बताने वाली हूँ क्या सब सुनने के लिए तयार है? हम्, बहुत अच्छा तो चलो शुरू करते हैं एक होती है, छोटी सी गुडिया बिल्कुल प्यारी सी, आपके जैसी उसका नाम है दिवया उसके घर एक दिन, पोस्ट मैंन अंकल एक पत्र लेकर आते हैं तो दिवया बहुत हैरान होती है वह उनसे पूशती है, ये क्या है? ये कहा से आया है? ये किसने भेजा है आपको कैसे मिला और सबसे ज़्याता है रान तो वे इस बात को लेकर होती है कि पोस्टमेन अंकल को उसका घर कैसे मिला और इस तरह वे सभी सवाल पोस्टमेन अंकल से पूछ डालती है वे दिव्या से कुछ सवालों के जवाब देते हैं और बाकी सवाल के लिए उसकी मैम का पता बता देते हैं कि ये स्वाल जाके अपनी मैम से पूछना तो प्यारे बच्चों आज मैं दिव्या के साथ साथ आपको भी बताते हूं चिठ्ठी का सफर तो चलो शुरू करते हैं चिठ्ठी का सफर तो प्यारे बच्चों इसके लिए सबसे पहले हम चिठी को लिखते हैं और लिखने के लिए पत्र के बाईं तरह सबसे पहले संभोधन लिखते हैं संभोधन भी अलग-अलग होता है बड़ों के लिए अलग बराबर वालों के लिए अलग और छोटों के लिए अलग जैसे बड़ों के लिए आदनिये पूजनिये और बराबर मारे बालों के लिए प्रिये प्यारे इता दी उसके बाद चिट्थी में लिख देते हैं ऑसके बाद करते हैं पत्र का शमापन में में भी संबोधन की तरह अलग अलग मित्र अगर किसी घर के बड़े बुजुर्ग के पास लिखते हैं तो लिखेंगे आपका बेटा या बेटी और उसके नीचे अपना नाम लिख देते हैं तो प्यारे बच्चो इस प्रकार हम चिठी लिखते हैं उसके बाद सबसे मैं तो पूर्ण बाद चिठी के उपर सामने की तरफ लिखते हैं पता और पता वहां का लिखते हैं जहां हमें चिठी को पहुंचाना होता है और उसके बाद लिफाफे को बंद करके डागर में एक दाल रंग का डिपा होता है उसमें डाल देते हैं जिसको हम लेटर बोक्ष बोलते हैं और इसके बाद प्यारे बच्चों अभासे पोस्ट में उन सभी पत्रों को निकाल लेते हैं और फिर होता है अलग-अलग स्थानों के हिसाब से पत्रों की चटाई का कम स्थान के हिसाब से उन पत्रों को अलग-अलग बोक्स या थेलों में भर लिया जाता है और इसके बाद पत्रों को एक ट्रक में भर कर विभिन स्थानों पर बेज दिया जाता है वहाँ पर एक बार फिर शुरू होता है गाउं या शहर के हिसाब से छटाई का कम अलग-अलग स्थानों के पत्र अलग-अलग कर लिये जाते हैं और फिर वही पोस्ट मैन अंकल जो दिव्या की चिठी लेकर आया था वही हमारे पत्रों को लेकर हम तक पहुचा देता है तो इस तरह प्यारे बच्चो पत्र को या चिठी को इतना लंबा सफर हम तक पहुचने के लिए तैय करना पड़ता है अब आपने देखा दिव्या को भी सभी बातें समझ में आ गई थी और दिव्या रहती है अपने मम्मी पापा के साथ और उसके दादा दादी रहते हैं गाउ में और दिव्या अब की बार गर्मी की छूटियों में अपने बुवा जी के गर गई है वहां कुछ दिनों के बार उसे अपने पिता जी की बहुत यादाई आपको भी यादाती है ना जब आप अपने मम्मी पापा से धूर होते हो तो बच्चों दिव्या ने वहां से अपने पिता जी को एक चीठी लिखे अब तो दिव्या चीठी लिखनी सीख गई थी ना आप भी सीख गई आप भी चीठी लिखना तो दिव्या ने अपने पापा को चीठी में क्या लिखा चलो देखते हैं दिव्या ने लिखा प्यारे पापा नमस्ते मुझे आपकी और मम्मी के बहुत याद आ रही है बुआ जी मुझे बहुत प्यार करती है और कभी कभी अपने साथ बाजार भी ले कर जाती है लेकिन मुझे बाहर खेलने नहीं जाने देती है और मैं और सोनू घर में अकेले ही खेलते है बुआ जी मुझे ही घर के काम करने के लिए कहती है सोनू को नहीं अब बुवा जी को कहना कि वह मुझे भी खेलने के लिए बहार जाने दे और सोनु को भी घर के कुछ काम करने को कहे सोनु ने मेरी वै गेंद गुम कर दी जो मम्मी ने मुझे पिछले जनम दिन पर दी थी मेरा जो दांट तूट गया था उसकी जगह आप नया दांट निकलने लगा है पापा अब तो हमारी गाय का बचड़ा भी खुब उचल कूद करता होगा पापा आप मुझे कब लेने आओगे आते से मैं आप मेरे और सोनु भाईया के लिए चाबी वाली कार, पठरी वारी लेल, ताली बजाने वाला बंदर और धेर शाले खिलोने लेकर आना आपकी बेटी दिव्या तो प्यारे बचो इस तरह दिव्या चिठी लिखना सीख गई तो अब आप भी चिठी लिखना सीख गए हो और आप कभी जब घर से दूर जाओगे तो अपने मम्मे पापा के लिए और अगर मम्मे पापा के पास हो तो अपनी बुवा दादा दादी या चाचा चाची के लिए चिठी ज़रूर लिखना अच्छा बच्चो एक बार फिर मिलेंगे एक नई चीज सीखने के लिए